Hello there! स्वागत है आपका हमारे चैनल The Superhero Cops में तो फाइनली हमें बैटमेन की एक सोलो मुवी देखने मिल रही है क्योंकि इतने सालों में अब तक हमें बैन अफलिक के बैटमेन की सोलो मुवी देखने नहीं मिली ये मुवी अगले साल आने वाली है और इसके टीजर ट्रेलर से तो लग रहा है कि ये मूवी बहुत ही खतरनाक होने वाली है ये टीजर ट्रेलर DC फैंडम के दौरान रिलीस किया गया था और इसके साथ DC ने जसल लिग के स्नाइडर कट का ट्रेलर भी रिलीस किया था तो इस वीडियो के बाद हमारे वो वीडियो का ब्रेकडाउन भी ज़रूर देखें So let's begin डारेक्टर के कुछ स्टेटमेंट्स और इस टीलर को देखकर हम ये कह सकते हैं कि ये बैटमेन इगो, बैटमेन येर वन और दो लॉंग हेलोविन इन कॉमिक से इंस्पायर है और मोटिवेशन क्लियरली बताया जाएगा और किस तरह वो अपनी दोनों परसनलेटी मेंटिन कर रहा है दूसरी कॉमिक है बैटमेन येर वन हाला कि ये मूवी बैटमेन के येर टू में प्लेस लेगी यानि कि इस मूवी में ब्रूस स्वेन को बैटमेन मने हुए सिर्फ दो साल हुए है और इस वज़े से उसका सूट भी पहले के बैटमेन जितना परफेक नहीं है दिखने में इस सूट बहुत ही बैटास लग रहा है पर इसके डिजान को देखकर लग रहा है कि इसे कुछ चीजों को जोड़ कर बनाया गया है इस सूट का बैट सिंबल भी बहुत इंटरस्टिंग है ये एक तियोरी है कि ये बैट सिंबल ब्रूस वेन उसी गन को तोड़ कर बनाता है जिस गन से उसके पैरेंट्स मारे गए थे और इस सूट में गाटलेट्स भी है ये गाटलेट्स कॉमिक के टैलन नाम के कैरेटर से बहुत मिलते जुलते हैं इस बैटमेन की बैट मोबिल, बाइक और बैट केव तीनों भी पिछले बैटमेन जितने परफेक्ट नहीं है क्योंकि ये अभी भी नया बैटमेन है और ये मूवी सस्पेंसफुल और मिस्टिरियस होने वाली है जिसमें फाइनली हमें बैटमेन की डेटेक्टिव साइट ज्यादा देखने मिलेगी तीसरी कॉमिक जो हमने मेंचिन की है वो है दर लॉंग हेलोविन ये कॉमिक भी बैटमेन के शुरुवादी सालों में प्लेस लेती है और ये भी एक मर्डर मुश्री कॉमिक है जिसमें बैटमेन के कहीं सारे विलन्स अफियर होते हैं तो इस मूवी में भी शायद ही हो टेलर से हमें कुछ विलन्स तो दिखते ही हैं पहला है रिडलर इस रिडलर के डिजाइन को कॉमिक अकुरेट से ज़्यादा रियलिस्टिक बनाया गया है और ये एक रूमर भी है कि ये फायर फ्लै नाम के एक विलन्स भी हो सकता है जिसे रिडलर ने भेजा होगा तो बादने हम रिडलर का एक रिडल देखते हैं और इस रिडलर के cover page पर एक skull और एक owl भी है ये owl The Long Halloween या Washman का reference हो सकता है ये रिडलर एक joke है जिसका मतलब है मरे होए इंसान कभी जूट नहीं बोल सकते ये इस रिडलर का rough translation है तो इन सब footage और रिडल्स को देखकर लग रहा है कि रिडलर गौथम के corrupt लोगों को एक एक करकर मार रहा है और वो बैटमन को भी कहता है कि वो गौथम के corruption को ignore कर रहा है और वो ये भी कहता है कि बैटमन उसके plan का एक बड़ा part होगा इस मुवी में जेफरी राइट जिम गौडन का रोल प्ले करेंगे और शुरुआत में ऐसा लग रहा है कि बैटमन और पुलिस एक साथ काम करेंगी पर बाद में एक सीन में हम देखते हैं कि बैटमन कहीं सारे पुलिस आफिसर से लड़ रहा है और एक आफिसर दोस पर शूट भी करता है तो शायर इसी सीन में बैटमन पुलिस का करप्शन डिसकेवर करेगा जिसके बारे में रिडलर उसे कह रहा था और इस सीन में रिडलर एक फ्यूनरेल में एक गाड़े भेशता है जिसमें एक यूमन बाउम है और इस सीन में बाउम की जरीए वो बैटमन को एक मेसेज देगा पर इस फ्यूनरेल में बैटमन नहीं बलकि ब्रूस वेन है तो इस वर्जिन में शायर रिडलर ने बैटमन की आइडेंटिटी को डिसकवर कर लिया होगा और ये सीन हमें फिर से देखने मिलता है जब ब्रूस वेन बैटमन बन जाता है इस मूवी में बैटमन का एक और विलन है जो पैंग्विन है जिसका रोल प्लेई करेंगे कॉलिन फेरल ये अपने कैरेटर में पूरी तरह से उतर चुके है इस मुवी में Catwoman को प्ले करेंगी Zoe Kravitz इस सीन में वो एक robbery कर रही है पर वो अपने perfect suit में नहीं है पर Zoe ने confirm किया है कि उसने Catwoman असली suit शूटिंग के दरण बहुत बार पहना है तो शायद ये सीन मुवी के start में होगा जब Catwoman विलेन की तरह आएगी और end में वो Batman के साथ मिल जाएगी बिल्कुल Dark Knight Rises की तरह और इस मुवी में हमें नया Alfred भी देखने मिलेगा जिसे प्ले कर रहे हैं Andy Serkis और MCU में इन्होंने Clock का रोल भी प्ले किया है फिर हम ये गैंग देखते हैं इनके Face Makeup से हम ये अजिम कर सकते हैं कि ये Joker के लोग हो सकते हैं पर इस मुवी में कहीं भी Joker को mention नहीं किया गया है तो ये लोग Ridler के लोग हो सकते हैं क्योंकि उसके Riddle में एक Skull भी था जो इन लोगों के Makeup से match कर रहा है तो ये लोग Normal Street Gangsters भी हो सकते हैं वो जो भी हो पर Batman उसे बहुत badass तरीके से मारता है और ये moment पूरे teaser trailer का सबसे highlighting moment था इस scene में वो कहता है कि I am Vengeance ये लाइन Batman The Animated Series का एक popular डालोग है और trailer के end में Ridler कहता है कि तुम भी इस सब का हिस्सा हो तो इस से हमें ये बता चलता है कि इस मूवी में The Dark Knight जैसी vibes होने वाली है और हमारी हिसाब से ये version Ben Affleck और Christian Bale दोनों का mixture होगा क्योंकि इसके fighting moves Ben Affleck जितने खतरनाक दिखते हैं और इस movie का tone Christian Bale के Batman जैसा realistic लग रहा है तो comment करें कि आपको ये teaser trailer कैसा लगा और एकर आपने हमारा जैसी लिख का trailer बेकडान नहीं देखा है तो वो भी देख लें और हमें subscribe करें This is Superhero Cops and thanks for watching